नमस्कार जी, मैं संध्या। आज की वीडियो में इन खूबसूरत से लिली के फूलों के साथ शुरू कर रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसके तीनों जो बर्ड हैं, बर्ड्स हैं वो देखिए खिल चुके हैं और ये बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। और इसमें दो ती, तीन खिल चुके थे, एक स्पेंड हो गया तो उसको मैंने हटा दिया। तो हटा देना चाहिए, ये देखिए ये हटा के रखा हुआ है, तो हटा देना चाहिए। इससे क्या होता है कि जो फ्लावर जो स्पेंड हो चुके होते हैं उनको फिर भी मतलब फिर से एनर्जी प्लांट उसको देता ही रहता है, तो अपनी एनर्जी को ख़त्म कर देता है। तो इससे क्या होता है, मतलब उसमें एनर्जी वेस्ट हो जाती है, कहने का मतलब। तो जब वो फूल आप हटा देंगे तो वो अपनी फिर सारी की सारी एनर्जी जो होती है, जो खिले हुए फूल है उनको बचाने में लगा देता है। तो इसीलिए फिर ये लॉन्ग टाइम तक इसके फ्लावर जो है चलते रहते हैं। तो ऐसा क्या है क्या है कि इस समय तो मौसम जो है ठंडा है और धूप नहीं निकल रही है, तो चलिए ठीक है, जहाँ है रखा है आपने वहाँ ठीक है रखा है, अच्छी बात है। लेकिन बहुत जब बहुत तेज़ धूप होने लग जाता है और ये लिली के फूल खिले रहते हैं तो क्या करना चाहिए कि इसको शेड एरिया में रख लेना चाहिए। जैसे पोर्च हो गया, छज्जे के नीचे हो गया, या किसी रूम में विंडो के पास आप रख सकते हैं जहाँ एक दो घंटे की सनलाइट आती है, या फिर हल हल्की फुल्की सी वहाँ पे मतलब सनलाइट, मतलब ठीक ठाक सनलाइट उसकी रोशनी मिलती रहे। तो ये लंबा टाइम तक फिर चलता रहता है, क्योंकि धूप में क्या होता है इसके पेटल जो होते हैं वो जल्दी से जल्दी ख़राब हो जाते हैं। लेकिन अभी क्या है, मौसम फॉगी फॉगी सा हो रहा है और इतना तेज़ धूप, मतलब कोई धूप ऐसा निकल नहीं रहा है, मौसम ठंडा ही है, तो ये जहाँ है वहीं पर ठीक है। तो इसको सजावटी सजावट के रूप में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने घर में विंडो, रूम में विंडो पर भी रख सकते हैं और ये एक लंबा टाइम तक चलने वाला फ्लावर प्लांट या फ्लावर के ये ये होता है। तो जो कि देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत। तो अभी मैं इस पे बात नहीं करूँगी, आज मैं रोज़ के प्लांट पे कुछ बात करूँगी और थोड़ा बहुत जो भी मुझे नॉलेज है उसके बारे में मैं वही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो अक्सर वीडियो में आपको अपना अंग्रेजी जो rose plant है, इंग्लिश rose plant, उसको भी दिखाया करती हूँ। अक्सर वीडियो में आपको ये भी दिखाया करती हूँ, इस प्लांट को भी दिखाया करती हूँ और ये कितनी सी बकेट बकेट में, कितनी छोटी सी बकेट में लगा हुआ है वो भी मैं आप लोगों से शेयर किया करती हूँ। क्या क्या fertilizer देती हूँ वो भी मैंने शेयर किया हुआ है, कैसे flowering हुआ, बर्ड हुआ, इस बर्ड बनी इसकी, वो भी शेयर करती हूँ, क्या ग्रोथ है वो भी शेयर करती हूँ। लेकिन आज मैं थोड़ा सा इसके केयर टिप्स के बारे में आप लोगों से शेयर करूँगी, जो कि मुझे जितना मतलब पता है और जिस तरीके से मैं इसका केयर करती हूँ और जिस तरीके से मैं इसमें फूल लेती हूँ। तो एक बार क्या मतलब ये दो बार flowering कर चुका है, बहुत अच्छे से कर चुका है और इसकी कटी हुई जो स्टेम है ये ये जो है आप देख सकते हैं। तो इससे ये समझ सकते हैं कि कितना इसमें flowering हुआ होगा और कितना इसमें बड आया हुआ होगा। तो ये दो बार खूब अच्छे से फ्लावर कर चुका है और अब ये इस मतलब दूसरी बार का ये लास्ट बड बचा हुआ है। तो इसमें क्या है कि इस समय चाहे वो इंग्लिश rose plant हो, चाहे वो देसी rose plant हो, तो इस समय क्या है कि जब उसके फ्लावर स्पैन हो जाए तो उसको क्या है कि एक दो नोड छोड़कर उसको कट कर दें। और लेकिन बस ये है कि उसको हार्ड प्रूनिंग ना करें, उसको सॉफ्ट प्रूनिंग करें, चाहे वो अंग्रेजी rose plant हो, चाहे वो देसी वैरायटी का हो। तो उसको इस समय सॉफ्ट प्रूनिंग करें, सॉफ्ट प्रूनिंग करेंगे तो इसमें इस तरीके से फिर नए नए सूट्स बनेंगे। नए नए जब सूट बनेंगे तो फिर से इसमें बड बनेंगे और फूल खिलेंगे। तो आप तिबारा चौबारा ऐसे करके इसका जब तक मौसम है ठंड का आप ले सकते हैं। तो सिर्फ जैसे कि क्या होता है कि एक बार बड बनाने के बाद, फूल खिलाने के बाद प्लांट की एनर्जी ख़त्म हो चुकी होती है। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि rose plant जो है वो एक हैवी फीडर प्लांट माना जाता है। तो जब सारे इसके बड हटा देते हैं और कट कर देते हैं और इस तरीके से नए नए सूट्स निकलने लगी जा लग जाती है, तो आप ये समझिए कि इसने अपना कितना एनर्जी इसको लगा दिया बड बनाने में, फूल खिलाने में और नए नए सूट्स लगाने में। तो एनर्जी कहाँ से इसने लिया? इसने मिट्टी से लिया। और मिट्टी में कहाँ से एनर्जी आई? जो हमने काव डंग कंपोस्ट, चाहे वो ड्राई फॉर्म में हो या लिक्विड फॉर्म में हो, और वर्मी कंपोस्ट या फिर बकरी की मींगनी या फिर सरसों की खली का जो लिक्विड कंपोस्ट वगैरह डालते हैं, उसी से इसने लिया। इसने काफ़ी सक कर लिया है। तो जाहिर सी बात है कि मिट्टी में अब कुछ बचा नहीं है। तो क्या क्या कीजिएगा कि मिट्टी की गुड़ाई कर दीजिए। मिट्टी की गुड़ाई करने के बाद एक दो दिन तक छोड़ दीजिए ताकि इसमें अच्छा धूप और अच्छी हवा लग सके। जब मिट्टी काफ़ी ड्राई हो जाए, अच्छी धूप और हवा लग जाए, इसके बाद इसमें आप कंपोस्ट डाल दीजिए, चाहे वो ड्राई फॉर्म में हो चाहे लिक्विड फॉर्म में। तो वैसे मैं तो ये कहूँगी कि अगर लिक्विड फॉर्म में हो तो वो ज़्यादा इस समय अच्छा है, क्योंकि क्या होता है कि मैं अक्सर कहती हूँ कि जो सर्दियों का मौसम होता है वो बहुत छोटा होता है और उसमें प्लांट को सारा काम करना होता है, अपना ग्रोथ करना होता है, फूल खिलाना होता है, बड बनाने होते हैं, बीज बनाने होते हैं, सब करना होता है उसको। तो अगर हम ड्राई फॉर्म में डालेंगे तो उसमें उसको मतलब इसको लेने में थोड़ा समय लगेगा, है ना। और अगर हम लिक्विड फॉर्म में डालेंगे तो ये जल्दी से सक कर लेगा। तो जब हम लिक्विड, चाहे जैसे कोई भी हो, चाहे वो वर्मी कंपोस्ट हो, चाहे वो गोबर की खाद हो, चाहे वो बकरी की मींगनी हो, है ना, चाहे वो बनाना पील हो, है ना, तो उसको अगर हम लिक्विड में बना कर बना कर रख लेंगे, दो तीन दिन उसको फर्मेंट होने के लिए रख देंगे, फिर उसके बाद इसको उसके बाद उससे पहले ही इसको गुड़ाई कर देंगे, इसमें हवा और धूप अच्छे से लग जाएगा, फिर इसकी मिट्टी भी जाहिर सी बात है मिट्टी भी सूख जाएगी, तो इसमें हम डाल देंगे उस वो लिक्विड जो भी इसका वो रहेगा fertilizer रहेगा, पानी में उसको थोड़ा सा उसके अगर एक लीटर पानी है तो दो तीन आठ गुना उस पानी में उसे मिक्स करके उसमें मतलब इसको डाल देंगे, इसमें डाल देंगे। और फिर उसके बाद ये जो है उससे एनर्जी इसको मिलेगा और फिर से इसमें flowering होने लग जाएगी, नए नए बड आएंगे, सूट आएंगे, सूट्स बनेंगे, फूल खिलेंगे, तो फिर से इसमें flowering होने लग जाएगी। बस इतना ध्यान रखना है कि ड्राई फॉर्म की बजाय अगर हम लिक्विड फॉर्म में डाले इसका fertilizer तो वो ज़्यादा अच्छा है। दूसरा, हार्ड प्रूनिंग ना करके इसकी सॉफ्ट प्रूनिंग करें, चाहे वो किसी भी वैरायटी का प्लांट हो, चाहे देसी या इंग्लिश। ये दो चीज़ों का हमको बस ध्यान रखना है। तो ये प्लांट हेल्दी रहेगा, अच्छा फूल मतलब देगा और अच्छे बड बनाएगा, इसमें नए नए सूट्स भी निकलेंगे और काफ़ी घना रहेगा। तो इस ज़्यादा इसमें मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। हैवी हैवी फीडर होने के बावजूद भी बावजूद भी इसमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। बस इतना सा ही केयर किया जाए अगर गुलाब के प्लांट को तो ये काफ़ी अच्छे से चलेगा। अगली बात ये कि इसमें भी एफिड्स और माइट्स और लीफ कर्ल की प्रॉब्लम होती है। तो जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने ये बताया कि लीफ कर्ल की प्रॉब्लम हो तो हमेशा नीम ऑयल का स्प्रे करते रहना चाहिए, दस दिन में, पंद्रह दिन में, बीस दिन में, जब जैसे भी आपको मौका मिले। और यदि एक आधी लीफ कर्ल हो रही है तो उसको वहाँ से कट करके हटा दीजिए। दूसरी अगली बात ये कि इस पे जो है नीम ऑयल का स्प्रे करना करते रहना चाहिए। इस पे भी मतलब मिलीबग वगैरह का अटैक, सॉरी एफिड माइट्स का अटैक होता रहता है। अगली बात ये, स्प्रिंग सीजन में ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट को मतलब रोग प्रभावित करता है। अगर उस प्लांट में अगर वो रोग ना भी लगे तो दूसरे प्लांट जो प्लांट है उनमें रोग लगता है, उसके वजह से आसपास के भी प्लांट में रोग लगते हैं। तो इसीलिए अच्छे फंजीसाइड का और नीम ऑयल का हमेशा स्प्रे करते रहे, पंद्रह बीस दिन पे हमेशा स्प्रे करते रहे। इस समय क्या है कि जैसे फॉगी फॉगी मौसम हो रहा है, ठंडा मौसम हो रहा है, तो आप रोज़ प्लांट को नहलाकर पानी ना दें, उसके मिट्टी में पानी दें और उतना ही पानी दें कि जितना उसकी मिट्टी में पानी रह जाए, ड्रेन आउट ना हो। कहने का मतलब मेरे ये है कि हम जो भी लिक्विड पदा मतलब वो fertilizer देते हैं या ड्राई फॉर्म में अगर दे देते हैं तो सारा पानी के थ्रू ड्रेनेज होल से बाहर निकल जाएगा। तो उतना ही पानी डालिए जितना कि प्लांट को पानी की ज़रूरत है। तो इससे लिक्विड fertilizer भी नहीं बहेगा, रूट रॉट की भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ओवर वाटरिंग भी नहीं होगी, ना ही जड़ें जो हैं सड़ेंगी गलेंगी, ना ही लीफ जो है वो सड़ेंगी गलेंगी ताकि फंगस वगैरह का अटैक हो। तो इससे ये चीज़ों से प्लांट बचा रहेगा। और अगली बात है कि पानी हम तभी दें जब इसकी मिट्टी ड्राई हो जाए और पानी देने से पहले मिट्टी में एक बार गुड़ाई कर ले कि ताकि थोड़ा बहुत भी नमी अगर एक्स्ट्रा है तो वो सूख जाए। तो यही सब चीज़ें हैं जो हम प्लांट की केयर करेंगे तो प्लांट हमारा काफ़ी हेल्दी बना रहेगा और दोबारा तिबारा हम इसमें फूल ले सकेंगे और इसको एंजॉय कर सकेंगे। तो फ्रेंड्स ये तो हो गया rose plant का छोटा सा केयर। और एक चीज़ मैं आपको लगे हाथ इसमें ये बता दूँ कि जैसे इसकी जो फ्लावर है जाफरी मैरीगोल्ड का, ये स्पेंड हो जाता है। तो आप चाहे तो इसको क्या करिए कि जब उसको हटाएँगे आप तो उसको या तो अगर अपने पास सेव करना है सीड्स के रूप में तो उसको सेव कर लीजिए नेक्स्ट सीज़न के लिए, या फिर कुछ ऐसा करिए कि उनको दो चार फूल तोड़ के मिट्टी में ही डाल दीजिए। किसी गमले में अगर जगह खाली है तो उस मिट्टी में ही डाल दीजिए, तो वो फिर से मतलब उसके छोटे छोटे प्लांट बन जाते हैं। तो उसको फिर आप कम से कम ये पंद्रह बीस दिन जर्मिनेशन में टाइम लेगा, क्योंकि इस समय बहुत ठंडा मौसम है और मौसम ठंडा होने की वजह से जर्मिनेशन में थोड़ा सा लेट होता ही है किसी भी सीड्स का। तो वो जब पौधा बनेगा, आप उसको कहीं भी ट्रांसप्लांट करेंगे तो एक डेढ़ महीने में आपको फूल फिर से इस टाइप के का देखने को मिलेगा, क्योंकि ये प्लांट क्या है, ये फूल मतलब रीग्रो करेंगे इसके सीड्स से तो अप्रैल, अप्रैल मिड मई तक आपको फ्लावर देखने को मिलेगा, एंजॉय करने को मिलेगा। तो मैंने इसका एक दो फूल तोड़ के डाला है और चलिए मैं दिखाती हूँ उसका क्या रिजल्ट है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये प्लांट लगा हुआ है इसका क्रोटन का, इसी में जगह खाली थी तो इसमें मैंने डाल दिया था, एक दो फूल तोड़ के डाल दिया था। तो देखिए जर्मिनेट जर्मिनेशन जो है स्टार्ट हो गई। एक पौधा ये निकला हुआ है और ये अंकुरण हो रहा है। तो मैं ये ठंड की वजह से जो है अभी एक ही दो दिख रहे हैं, अभी मौसम ठीक होगा, धूप निकलेगा, गुनगुनाहट रहेगी तो ये तेज़ी से जर्मिनेट होगा। तो मैंने क्या किया है, मेरे पास ये ड्रेनेज होल जो मतलब बॉटम होता है जो गमले के नीचे लगाया जाता है, ट्रे, सॉरी ट्रे जो है, तो इसी से मैं अभी आज ही सुबह मैंने इसको इस तरीके से ढक दिया है ताकि ऊपर से ओस और पाले का असर ना हो। अब देखते हैं कि इसकी जर्मिनेशन की जर्मिनेशन का क्या रिजल्ट रहता है। जो भी रिजल्ट रहेगा, जैसा भी रहेगा, मैं आप लोगों से शेयर करूंगी। फ़िलहाल जो भी था, जैसा भी था, मैंने आप लोगों से शेयर किया, इसलिए मैंने शेयर किया कि आप भी चाहे तो अपने प्लांट में इस तरीके से फूल को तोड़ के रीग्रो कर सकते हैं और उस, उसके पौधे को लगाएंगे तो फिर से आप उस फूल को एंजॉय कर सकते हैं मिड मई तक। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने इसको ढक दिया है। और बाकी यहीं स्ट्रॉबेरी का प्लांट है जो कि मेरा अच्छा चल रहा है। छोटे से एक पॉट में लग के आया था तो मैंने सोचा मैं नहीं लगाऊंगी, लेकिन इसमें जब चना वगैरह नहीं हुआ तो मैंने कहा लाओ इसमें मैं ट्रांसप्लांट कर देती हूँ। तो मैंने इसको ट्रांसप्लांट कर दिया और जो कि बहुत अच्छा चल रहा है। इसमें नए नए सूट्स भी निकल रहे हैं, ये देखिए ये इधर इधर नए नए सूट्स ये निकल रहे हैं। ये, ये बहुत अच्छे से ये चल रहा है। पौधा देखिए कितना हेल्दी है। कई दिनों से धूप नहीं निकल रहा है, लेकिन फिर भी इसकी पत्तियां देखिए कितनी खूबसूरत लग रही हैं और इसकी कलर देखिए कितना अच्छा आया हुआ है। तो फ्रेंड्स, इसी खूबसूरत से ड्रेजिना के प्लांट के साथ आज की वीडियो में एंड करना चाहूँगी। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। छोटा सा केयर टिप्स जो गुलाब का था फिर से फ्लावर लेने का, वो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। मेरे चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल स्क्रीन पर आप लोगों को जल्द से जल्द मिल सके। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। इसी तरह अपने एनवायरनमेंट को क्लीन रखिए, ग्रीन बनाइए। Okay friends, bye bye.